श्रीक अड़े शाय नवाना मश्कार में त्रोज स्वागत करती हूं मैं आप सभी का आपके अपने चैनल ग्यान गंगा में हिंदु धर्म में विवां से पूर सबसे पहले वर और कन्या की कुंडियों में 36 गुणों का मिलान किया जाता है इन में सिवार और कन्या के कम से कम 18 गुण मिलने जरूरी हैं इन गुणों के मिलने के बाद ही शादी की तारीक निकाली जाती है तो चलिए जानते हैं नवंबर माँ में पढ़ने वाले शुब विवा मुहरत के बारे में लेकिन वीडियो शूर करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने से सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी विवा मुहरत की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दे तकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिलकुल ना भूले तो चली शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो तीस जोन से देवशेयन के बाद भगवान विश्नु चीर सागर में अपनी योग निद्रा में चले जाते हैं और फिर करीब पांच मा के बाद वा पुना जागरत होकर स्रिष्टी का कारभार गरहन करते हैं 27 नवंबर से फिर से लगन शुरू हो रहे हैं इस बार नवंबर मा में केवल दो विवा मुरत के लिए शुब मुरत हैं तो चली जानते हैं इन दो मुरत के बारे में नवंबर मा की विवा मुरत इस प्रकार हैं 25 नवंबर 2020 दिन बुद्वार्तिती रहेगी एकांदशी नक्षट रहेगा उत्तर भाधप्रत और मुरत समय रहेगा सुबह 6 बच का 52 मिनट से दोपे 3 बच का 54 मिनट तक 30 नवंबर 2020 दिन सोमवार्तिती रहेगी पुर्णी मा प्रतिपदा नक्षट रहेगा रोहनी और मुरत का समय रहेगा सुबह 6 बच का 56 मिनट से 1 दिशंबर की सुबह 6 बच का 57 मिनट तक तो ये थी जानकाई नवंबर माह में पढ़ने वाले विवामोरत की तितियों के बारे में मेरे वीडियो में अंतर तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ